Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
Prayagraj में बहुजन समाज पार्टी के विधायक राजू पाल हत्याकांड के मुख्य गवाह अधिवक्ता उमेश पाल व उनके सुरक्षाकर्मी की हत्या के बाद बरेली एसटीएफ भी अलर्ट मोड पर है। स्थानीय पुलिस के साथ एसटीएफ घटना के तार जोड़ने में जुटी है। इसी के चलते शनिवार को बरेली एसटीएफ की एक टीम जिला जेल पहुंची। जिला जेल में बंद बाहुबली माफिया अतीक अहमद के भाई अशरफ के बारे में टीम ने जानकारी जुटाई है। अशरफ से लगातार मिलने वालों की जुटाई जानकारी। करीब 2 घंटे तक रुकी टीम ने अशरफ की दिनचर्या, उससे मुलाकात को अब तक आए लोग व अन्य जानकारी जुटाई। यहाँ देखा जा रहा है कि जेल में अब तक बंद रहने की अवधि में अशरफ से सबसे ज्यादा मुलाकात करने वाला शख्स कौन है। टीम उसकी कुंडली खंगालने में जुट गई है। इस बिंदु पर जांच भी की जा रही है कि घटना के दौरान प्रयागराज में वह किसी के संपर्क में तो नहीं था। टीम कड़ियां जोड़ने में जुटी हुई है। अशरफ करीब 2.5 साल से बरेली जिला जेल में बंद है। बता दें कि अशरफ करीब 2.5 साल से बरेली जिला जेल में बंद है। सुरक्षा कारणों के चलते उसे प्रयागराज की नैनी जेल से स्थानांतरित कर बरेली जेल शिफ्ट किया गया था। जिला जेल में वह हाई सिक्योरिटी बैरक में बंद है। हाई सिक्योरिटी बैरक में बंद होने के चलते 24 घंटे उसकी निगरानी की जा रही है। इधर गुरुवार को प्रयागराज में हुए हत्याकांड के बाद से आनन फानन में उसके बैरक से भी बाहर निकलने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। निगरानी बढ़ा दी गई है। इसके लिए अतिरिक्त कर्मियों की ड्यूटी लगाकर नए सिरे से रोस्टर तय किया गया है। दोहरे हत्याकांड के बाद बरेली एसटीएफ भी हुई सक्रिय। प्रयागराज में जांच के दौरान एसटीएफ को अशरफ से जुड़ी कई ऐसी जानकारियां हाथ लगी है, जिससे टीम ने बरेली साझा किया है। इसके बाद बेहद गोपनीय तरीके से एसटीएफ की टीम जिला जेल पहुंची और जांच के बाद वापस लौट आई है। शासन की ओर से इस मामले से जुड़ी हर गतिविधि पर नजर रखी जा रही है और इसी के चलते अफसर मामले में बोलने से बच रहे हैं। तो वहीं बात करें जिस तरीके से उमेश पाल की गोली मारकर दिन दहाड़े हत्या कर दी गई है, तो वहीं इस मामले की कड़ी को सुलझाने के लिए लगातार एसटीएफ से लेकर उत्तर प्रदेश की पुलिस जो है अतीक अहमद के तमाम लोगों से पूछताछ कर रही है और इस खुलासे के बारे में जानकारी लेने का प्रयास कर रही है। अब देखना ये होगा कि आखिरकार आने वाले समय में इस केस का खुलासा कैसे होता है। बाकी इस पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।